स्वागत है आपका Polytechnic Club के इस चैनल पर। आज हम इस वीडियो में केमिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बताने जा रहे हैं, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आपको नोट्स और PDF चाहिए तो हमारे Telegram channel को ज्वाइन करिएगा। ये वीडियो का चौथा पार्ट है। ये है हमारा पहला प्रश्न। पहला प्रश्न हमसे कह रहा है, जल की अस्थायी कठोरता होती है। जल की अस्थायी कठोरता क्यों होती है? तो कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट के कारण जल की अस्थायी कठोरता होती है और अस्थायी कठोरता को हम गर्म करके इसे हम लोग दूर कर सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमसे कह रहा है, जल की अस्थायी कठोरता, यहाँ पर अस्थायी था, यहाँ पर पूछा है जल की अस्थायी कठोरता का कारण, तो कैल्शियम और मैग्नीशियम क्लोराइड व सल्फेट के कारण होता है। वहाँ बाइकार्बोनेट था, यहाँ सल्फेट के कारण होता है। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमसे कह रहा है, मांसपेशियों में थकान का अनुभव होता है। आप लोग कभी-कभी देखे होंगे जब ज़्यादा खेल उल के आते हैं या फिर फुटबॉल खेलते हैं या फिर सुबह दौड़ने जाते होंगे तो आपके मांसपेशी में दर्द होने लगता है। तो दर्द क्यों होता है? तो लैक्टिक अम्ल के जमाव के कारण ही हम लोग को मांसपेशी में दर्द होता है। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमसे कह रहा है, दूध खट्टा हो जाता है। दूध खट्टा क्यों हो जाता है? तो दूध खट्टा होने के पीछे भी वहाँ पे लैक्टिक अम्ल का ही कारण। दूध हम लोग देखे हैं कभी-कभी घर में खट्टा हो जाता है, ख़राब हो जाता है, तो क्यों होता है? तो लैक्टिक अम्ल के कारण ही होता है। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे कह रहा है, नींबू खट्टा होता है। नींबू आप लोग देखे होंगे दाल में निचोड़ निचोड़ के खूब खाते होंगे या फिर उसका शरबत भी पीते होंगे, तो वो खट्टा क्यों होता है? तो साइट्रिक अम्ल के कारण खट्टा होता है। नींबू खट्टा क्यों होता है? साइट्रिक अम्ल के कारण। इससे एक क्वेश्चन आपसे ऐसा भी पूछा जा सकता है, हम लोग के आमाशय यानी पेट में कौन सा एसिड निकलता है? तो वो रहता है हम लोग का एच सी एल रहता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमसे पूछ रहा है, खदानों में अधिकांश विस्फोट होता है। खदान में विस्फोट क्यों होता है? तो ये जो हमारा मीथेन है, मीथेन यानी कि C H four, C H four, यही हवा में मिल जाने के कारण ही हम लोग का खदानों में विस्फोट देखा जाता है। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, किसी जलती हुई वस्तु पर मिट्टी डालने से आग बुझ जाती है। आप देखे हो कहीं अगर छोटा सा नहीं तो आग लगा के थो, थोड़ा दूर में देखिएगा, उस पर आप मिट्टी डालिएगा तो वो आग बुझ जाएगी। क्यों बुझ जाती है? तो वस्तु से वातावरण की ऑक्सीजन का संपर्क हट जाता है। यहाँ जो वस्तु है, जो आग जल रहा है, उस पर हम लोग मिट्टी डालते हैं तो उसका वातावरण से कनेक्शन कट जाता है और उससे ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है, जिस कारण से हम लोगों की आग बुझ जाती है। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमसे पूछ रहा है, सूर्य से निरंतर ऊष्मा मिलती है। सूर्य से जो अभी तक हम लोग को इतना दिन से निरंतर ऊष्मा मिल रही है और आगे भी कई हज़ार सालों तक वर्षों तक मिलते रहेगी, तो उसके पीछे का कारण क्या? हाइड्रोजन का संलयन होना। वहाँ पर संलयन अभिक्रिया होती है, वहाँ पर बहुत सारे हाइड्रोजन है और उनका संलयन अभिक्रिया के कारण ही सूर्य से इतना ऊष्मा निकल रही। संलयन अभिक्रिया की बात करें तो यही प्रक्रिया हम लोग के हाइड्रोजन बम में भी होती है, जिस कारण से हाइड्रोजन बम इतने खतरनाक होते हैं। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न। अगला प्रश्न हमसे कह रहा है पहाड़ों पर सांस लेने में कठिनाई होती है। जो ऊंचे ऊंचे पहाड़ होते हैं वहाँ पे हम लोग को सांस लेने में कठिनाई क्यों होती है? तो वायु में ऑक्सीजन की कमी आने के कारण, वायु में वहाँ पर ऑक्सीजन की कमी आती है, जिस कारण से हम लोगों को पहाड़ पर सांस लेने में कठिनाई महसूस होती है। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न। अगला प्रश्न हमसे पूछा है मार्स गैस का प्रमुख रचक है। यानी मार्स गैस हम लोग किसे कहेंगे? तो मार्स गैस यानी कि हम लोग मीथेन को कहेंगे, that is C H four, जिसे हम लोग मार्स गैस कहते हैं। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपसे कह रहा है नोट से, शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। जो हम लोग घर में शुद्ध जल देखते होंगे उसका पीएच वैल्यू पूछा जा सकता है। तो शुद्ध जल का पीएच मान हम लोग का सात होता है। पीएच वैल्यू की बात करें तो पीएच वैल्यू में बीच में सेवन रहता है और इधर छः पाँच चार तीन दो एक तक रहता है और इधर फोर्टीन तक रहता है। जैसे जैसे आप सात से ज़्यादा बढ़िएगा वो क्षारीय होते जाएगा और इधर बढ़ते जाइएगा तो वो अम्लीय एसिड होते जाएगा, इधर बेसिसिटी इसका बढ़ेगा, इधर एसिड। सात से जैसे आप आगे बढ़िएगा आपका बेस होते जाएगा, इधर बढ़िएगा तो एसिड, एसिड यानी खट्टा होते जाएगा। अब चलते हैं हमारा अगला नोट क्या कह रहा है, चार डिग्री सेल्सियस तापमान पर जल का घनत्व अधिक होता है। जल की घनत्व की बात की जाए डेंसिटी यानी वो चार डिग्री सेल्सियस पर आपका मैक्सिमम रहता है। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न। अगला प्रश्न हमसे पूछ रहा है आग बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। बता रहा है कि आग बुझाने के लिए हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं जो आग को बुझा देता है। अगला नोट हमारा कह रहा है हीरा तथा ग्रेफाइट कार्बन के क्रिस्टलीय अपरूप है। हीरा और ग्रेफाइट कार्बन के क्रिस्टलीय अपरूप है। ऐसे हीरा यानी कि कार्बन का अपरूप ऐसे हम लोग का तीन होता है, एक हीरा, ग्रेफाइट और दूसरा फ्लोरीन होता है। ये तीन हम लोग का कार्बन का अपरूप होता है। और क्रिस्टलीय अपरूप की बात की जाए तो हीरा और ग्रेफाइट होता है। I hope कि आपको ये छोटा सा सेशन बहुत पसंद आया होगा। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक करेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और रेड बटन सब्सक्राइब को ज़रूर दबाएं और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए।